हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Aprilia R S four fifty seven के बारे में, जो कि भारतीय बाज़ार में लॉन्च कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम बता दें अप्रिलिया ने India बाइक वीक 2023 में Aprilia RS 457 की लॉन्च की घोषणा की थी, जिसका Price चार लाख दस हज़ार रुपये रखा गया था। तो आइए हम जानते हैं इस वीडियो के अंदर इस बाइक में क्या-क्या खास बात है, उसके बारे में समझ लेते हैं। तो चलिए आइए समझते हैं सबसे पहले Aprilia RS 457 के लुक और डिज़ाइन के बारे में। दोस्तों, हम बता दें Aprilia RS 457 एक पूरी तरह से फेयर्ड बाइक है, जिसमें फ्रंट में छोटे वाइजर और clip on handle bar, short tail section, underbelly exhaust के साथ ड्यूल एलईडी हेडलैम्प है। यह Bluetooth connectivity, three stage traction control और एबीएस के साथ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल से लेस है। अब आइए दोस्तों, हम Aprilia RS 457 के फीचर्स की बात कर लेते हैं। दोस्तों, हम बता दें ये मोटरसाइकिल तीन राइडिंग मोड और तीन स्तरीय ट्रैक्शन कंट्रोल के साथ राइड बाय वायर सहित कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से भरी हुई है। साथ ही ये बाइक पाँच inch TFT instrument console, clip on handle bar और बैकलिट स्विच गियर के साथ आती है। Aprilia R S four fifty seven one ten by seventy front और one fifty by sixty rear tyre के साथ सत्रह इंच के एलॉय व्हील पर चलती है। अब आइए दोस्तों, हम इसके इंजन के बारे में भी बात कर लेते हैं। दोस्तों, हम बता दें Aprilia R S four fifty seven में four fifty seven C C liquid cooled parallel twin D O H C engine दिया गया है, जो फोर सेवन बी एच पी के लिए ट्विन किया गया है। फोर वॉल इंजन से शक्ति प्राप्त करता है। सही एग्जॉस्ट नोट के लिए मोटर को 270 डिग्री कनेक्टिंग रॉड असेंबली मिलती है। बाइक सिर्फ 175 किलोग्राम वजन के साथ एक शानदार पावर टू वेट रेशियो का वादा करती है, जबकि इसका खाली वजन एक सौ उनहत्तर किलोग्राम है। तो दोस्तों, ये एक छोटा सा अपडेट था Aprilia R S four fifty seven के बारे में। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। किसी भी प्रकार का क्वेश्चन या क्वेरीज है तो हमें ज़रूर बताइए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।